किया रूही को माफ। जी हाँ दोस्तों, आपको ये जानकारी दे दे कि यहाँ पर रूही जो है वो सच्चाई जानना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर किचन में रूही कुछ काम कर रही होती है तो अग्नि वहाँ पर आती है और अग्नि जो है वो रूही का फ़ोन लेने की कोशिश करती है कि तभी नहार आ जाता है। तो यहाँ पर अग्नि रूही का फ़ोन नहीं ले सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर अग्नि जो है वो रूही का फ़ोन लेने की बहुत ही ज़्यादा कोशिश करने वाली हैं। तो दोस्तों वहीं दूसरी तरफ जो पूर्ण है वो पिंकू को पलक के खिलाफ भड़का रही है और कुछ ऐसी तस्वीर दिखा रही है, पलक किसी और लड़के के साथ है और यहाँ पर भी सब देखकर काफ़ी परेशान हो जाता है। तो अब यहाँ पर जो रूही है वो सोनी से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने वाली है। तो यहाँ पर सोनी उसे माफ़ भी नहीं करने वाली है। लेकिन दोस्तों कहानी में बड़ा ही ट्विस्ट आने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अग्नि और दादी जब कमरे में बात कर रही होती है तभी वहाँ पर रूही आ जाती है और रात को दादी और अग्नि की सारी सच्चाई पता चल जाती है।